हेलो गाइज गूड मॉनिंग वालकम टू माई चैनल आई होप सब बढ़िया होंगे हम लोग भी बढ़िया है गाइज और देखे मैं अभी अपने रूटी सन पा आ गई हूं और मैंने योगा अगिरा कर लिया है अभी मैं यहां पर जाड़ो अगिरा दे रही हूं और देख C अधर कर द् רर्मों में आपलों और मैंने तो सारी तयारी कर लिँ है और मैं फुला और तो मैंने रात को कोई कट कर लिया था अभी अधर पेश्ट किया और मटर भी रात कोई छिलके रख दिया था मैंने और गाजर कट किया मैंने अभी और यहां पर मैंने अधर पेश्ट डाल लिया है और भी शेम टेम टमाटर डाल दूंगी मैं और पी गाजर डाल दिया है और मैंने सब सब्सब अजालने से सब्हुंआ क्टारिये सब्जी कि बनाए और यहाँ यहां रख दन्येटा टा में ने जुचें हैं करें तो चोड़ी यड़़ा सब्झिता ट्रक्षा है तो डला में याँ लो थिन दी कीफ कर से convictions ने में अभी में नारेल की प्राठे बना रहे हूं और देखें किस तरह नारेल की प्राठे बनारई से और यहां पर एक गूर की चा सन्य बना है उस में मैं पहले से नारेल खिशकी रखाता है मैंने फिरीज में और अभी बना रहे हैं और नारेल डाल देए इसको तो इसका न अच्छे से थोड़ा मुरब्बा बना लेना है और इसको बस थोड़ा ही से गरम कर लेना है ज्यादा इसको मतलब फ्राई ने करना नहीं तो यह चिक्की की जैसे से कर्याट हो जाए गए और देखे अभी मैं दहीकड़ी बना रही हूं और यहां पे मैं दहीकड़ी यह तरह बना रहे हुं आज शिंपल तरीक से और इस तरह की दहीकड़ी बनाने बहुत टेश्टी रहती है तो गाई मेरा तेल-गर्म हो गया और मैंने यहां जीरा और कड़ी में इसका तड़का लगाती हूं और देखिए यहां पर मैंने अभी नमक डाला और दोनों साथ में डाला मैंने प्याज भी और टमाटर भी सबजी के जैसे दोनों साथ में डाला और देखिए इस तरह मेरी सबजी बन भी गई है और अभी मैंने चांज बना लिया दही का अभी मैं उसको डाल देंगिश में और इसमेन न मैंने आते का गोल भी बना लिया है और इस गिलास में नeg-अलग बर्तन में जमाती हूँ कि वैपने जाल पन गया है प्धालवर consult बन गई है और मैंने ना प आज है पर आज नाले की प्राट Pret do और यहां पर देखिए ज़ाइब बन गई है तो देखिए कितना मस्त लग रहा है पतला पतला बना आया है को अरव्य ना मस्त आया है टो गायश मैं भी रोठीच शेकती हूँ और पराठा भी बनाती हूँ तो गाइश मेरा बन गया है और अभी परोटी के नारेल के प्राठव ने बहुत बहुत प्राथे नारेल presenting सब्सक्रियों के इंदी यह चोले ने चल concealing आप आप नेकस लें सोगल है और और में तो ने डाला मैंने इसे बना लिया और बोहट टेश्टें रहे है इसकुल में भी लेके जाता तीफन में तो सारे इंकी फ्रेंसस लोग data बहुत नोग बोलता है बहुत अच्छी ज़िबर तो गाए मैं इसी तरह सारी पराठे शेग लूंगे और देखे मस्त ही लग रहने मेरी पराठे और सिंपलग मेरी रहती है और यहीत भी रहता है क्यों सीक है कि तरह फुल भी दुआ सब्सक्रा कशल को करुदद ट्व है और इसलिये मैं लेक्सों अल्चे 465- Wellness अभी इस तरह बना सोंगे और डिखाउंगे और तो घॉस मेरे पराटे लगों सब्सक्रापट अर्भक की बन मेने अ अिन-भी नम्किन बना उन हो यहां पे मैंने करीशा खैर शरसक कुत लिया दड़ कर देरी मसाल selected और इस चना ऊंए बुर। बनों तो को पहलेख श्यक्तात है, तो मेली पड़नारीक हिरा नमकिन. इस दो कि बाद भी संरा बना हुं, जाले श्यक्ताता है। और बहुत इजीली बन जाता है घर पर और हमारे बच्चों को ने इस तरह सिंपल चीज शादा एकदम चीज बहुत पसंद रहता है ज्यादा हमारे घर में हाइपाई कोई पसंद नहीं करते हैं और देखे मैं इसी तरह कुछ न कुछ बनाते रहते हूं घर पर बच्चों के लिए तो गायद मैंने मुम्फली भी पून लेहां और यहां पे यह लेसर ने के नमारे अभी मैं चनीय के दाल ना भुम लोंगी और वह पता बहुत ज्यादा kinda तोड़ा थोड़ा ही बुलनदे और उसके बाद यह पपोन है पपोन भी इस तरह फ्राइब करूंगे पर्योंगे याजindetे ज NOW सब्सक Scan好 अधमीड डाली नहीं सकते कोई जरूरी में यहां पर मैंने हल्दी डाल दिया और लाल में चीडाइब है और मुर्मूरा को फ्राइब है इस तरह गरम करके ।सलि काले हरा उस में और ज्ञारों नियुद best बस उतना ही करने हैं और देखिए अभी इस तरह से थोड़ा गर्म कलूर में इस तरह करने से नहीं बहुत अच्छे से मसाला लग जाता उस पर तो गाइज मैंने यहां पर सारे नमकीन को फ्राइ कर लिया हैं और देखिए मुर्मुरा भी मेरे आधे कलर आधे वाइड आधे यल्लू दिख रहे हैं यसी कलर जैसे लग रहे हैं और अब मैंने इनको दोनों में डिबाइट कर गे अच्छे से मिक्स कर लोंगी और थोड़ा कि मैं इस दो घाल रहे हैं और इसमेह थोड़ा गुंकि वट यह बड़ा अच्छा लगता है जादा ने डालना बहुत कम डालना को लेपी नणा यह आपि मिरमुराले यह इसपील मुर्मुरा मसाला मोसाला यह चाटा इसमेह पीड़ा क्रहल्स मिलारा यह मिला लोंग बंस और करीपता ने जितना ज्यादा इसमें करीपता रहेगा और उतना अच्छा बनता है नमकीन और नमकीन मैंने करीपता बहुत अच्छा लगता है और मेरा बेटा तो ऐसे करीपता भी खा लेता है वो उसको पसन है करीपता और सबजी में भी करीपता डाल देने वो तो भी फै करीपता झाहिते हैं तो गाली में सक्कर डाल देख पहली बांद मैं दिखाय के तेंस ड्यूक्त मोरी में चाहिए और इस तरह घर में बनाने से बहुत अच्छा रहता है घर में कुछ नो बनाते रहना चाहिए और जो इजी बन जाए जो चीज इस तरह की और देखिए तो सामांतुत सभी बार्शी लेके आए फिर भी घर में के मसाला वगेरा तेल अपने इसाब से डाल सकते हैं और बहार क्यों सामासाला ढालते हैं यह पता नहीं रहता है और कभी कावार तो चलता हैं और देखिए मैं तो इस तरह कुछ नो कुछ घर में बनाती रहते हुँ देखिए कितनी मसुत लग रह यह मेरे नमकीन तो गाईज अभी वीडियो और नहीं यह पर करती हूँ आई होब आपको मेरे वीडियो पसना आ रहेंगे मेरे वीडियो पसना आए तो लाइक कीजे कमेंड कीजे अपने दोस्तों के साथ जालते शेयर जादा शेयर कीजे चैनल पर न्यू आए तो प्लीज गाईज सस्क्राब कर दिजे मैं मिलते हूँ ने स्टी वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखे अपनों का ध्यान रखे जय हिंज जय बारत